हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का हमारे इस YouTube channel Star Study Centre पर। सो आज हम देखने वाले हैं यूपी polytechnic entrance examination 2020-21 के लिए ग्रुप E1 यानी डिप्लोमा इन फार्मेसी। जो स्टूडेंट्स इसका एंट्रेंस एग्ज़ाम देना चाहते हैं उनका ये आज सेकंड क्लास है। कोशिका विज्ञान पर आधारित 10 महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर आप सभी के सामने स्क्रीन पर पूछे जाएंगे और ये प्रश्नोत्तर परीक्षा की दृष्टि से अत्यंत ही महत्वपूर्ण है। इन दसों प्रश्नोत्तरों का अभ्यास आपको आना चाहिए, आपको अभ्यास इसका कर लेना चाहिए, आपको क्वेश्चंस को याद कर लेना है। क्या करना है आपको? क्वेश्चंस को याद कर लेना है भली भांति। तो जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर लीजिए। ऐसी ही क्लासेस आपको यूपी पॉलिटेक्निक एंट्रेंस एग्जामिनेशंस की आपको इस चैनल पर मिलती रहेंगी। तो चलिए आज की श्रृंखला हम शुरू करते हैं। जो पहला क्वेश्चन आप सभी के स्क्रीन पर है, एक बात और इम्पॉर्टेंट है, आप सभी लोग सभी क्वेश्चंस के जो ऑप्शन सही होंगे वो हमको लाइव चैट में बताएंगे और जिसका जितना क्वेश्चन सही होगा उसका हम नाम अगले वीडियो में लेंगे टॉपर्स के रूप में और कमेंट सेक्शन में उसके नाम को हम पिन करेंगे। तो चलिए देखते हैं, पहला क्वेश्चन आप सभी के स्क्रीन पर आ गया है। कोशिका में प्रोटीन का संश्लेषण जो है वो कहाँ होता है? कोशिका में प्रोटीन का संश्लेषण कहाँ होता है? चार ऑप्शंस आप सभी के सामने हैं, राइबोसोम्स में या माइटोकॉन्ड्रिया में या फिर गोल्जी बॉडीज में या फिर सभी में। तो हम सभी ने पढ़ा है कि जो राइबोसोम्स होते हैं उनमें प्रोटीन का संश्लेषण होता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा कोशिका में प्रोटीन संश्लेषण राइबोसोम्स में होता है। तो option A is the correct answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दूसरा क्वेश्चन आप सभी के स्क्रीन पर ये रहा। क्वेश्चन दूसरा आपसे पूछ रहा है, निम्न में से कौन सा कोशिकांग कोशिका का ऊर्जा गृह कहलाता है, यानी power house of the cell कौन सा कोशिकांग कहलाता है? ये क्वेश्चन नंबर दो है। केंद्रक कहलाता है, क्रोमोसोम कहलाता है या माइटोकॉन्ड्रिया कहलाता है या इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर जल्दी से हमें कमेंट करके बता दीजिए। तो इसका सही आंसर होगा माइटोकॉन्ड्रिया, क्योंकि इसी में एटीपी जो है एडीपी में टूट करके एनर्जी हमको मिलती है और इसी को है इसलिए हमको क्या कहते हैं, हम लोग क्या कहते हैं, कोशिका का ऊर्जा गृह कहते हैं, यानी पावर फैक्ट्री कहिए चाहे power और हाउस ऑफ the cell कहिए। क्वेश्चन नंबर थ्री आप सभी के स्क्रीन पर कुछ इस तरीके से है।
पादप कोशिका में रिक्तिका, पादप कोशिका में रिक्तिका जंतु कोशिका के रिक्तिका की अपेक्षा क्या होती है? छोटी होती है या मोटी होती है या बड़ी होती है या लंबी होती है? तो प्यारे बच्चों, इस क्वेश्चन का सबसे सही आंसर होगा कि पादप कोशिका की रिक्तिका अब जंतु कोशिका की रिक्तिका की अपेक्षा बड़ी होती है। Option C is the right answer, क्योंकि जो पादप कोशिका की रिक्तिकाएं होती हैं वो पादप कोशिका की लगभग 90% स्पेस को जो है वो कवर करती हैं, और जबकि जंतु कोशिकाओं में जो वैक्यूल्स यानी रिक्तिकाएं होती हैं वो छोटी होती हैं। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है कि पादप कोशिका में रिक्तिकाएं जंतु कोशिका की रिक्तिका की अपेक्षा बड़ी होती हैं। कोई कंफ्यूजन आपको अगर हो, कोई क्वेश्चन हो, कोई डाउट हो तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। चलिए चौथा क्वेश्चन देखते हैं स्क्रीन पर किस तरीके से है। निम्नलिखित में से किसे जीवन का भौतिक आधार माना जाता है? ये जो चार ऑप्शंस दिए गए हैं आपके सामने, इन चार ऑप्शंस में से ऐसा कौन सा कोशिकांग है जिसे जीवन का भौतिक आधार माना जाता है? माइटोकॉन्ड्रिया हो नहीं सकता, कोशिकांग तो पूछा ही गया है, ये हो नहीं सकता, कोशिका भित्ति भी नहीं हो सकती। इसका सही आंसर आपका होगा ऑप्शन सी, जीव द्रव्य। जीव द्रव्य को कोशिका का नहीं, जीवन का भौतिक आधार माना जाता है। प्यारे बच्चों, अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर पांचवा आप सभी के स्क्रीन पर है। कोशिका का जीव द्रव्य किस से बना होता है? कोशिका का जीव द्रव्य किस से बना होता है? यानी सेल का जो प्रोटोप्लाज्म होता है वो किससे बना होता है? तो हम सभी ने पढ़ा है कि जो कोशिका का प्रोटोप्लाज्म होता है वो न्यूक्लियोप्लाज्म यानी केंद्रक द्रव्य तथा साइटोप्लाज्म यानी कोशिका द्रव्य से मिलकर के बना होता है। लेकिन हम लोग इस ऑप्शंस को देखते हैं, जो ऑप्शंस हमारे सामने दिए गए हैं, इसमें से जो सबसे अप्रोप्रिएट यानी सर्वाधिक सही ऑप्शन होगा उसी को हम लोग सही मानेंगे। तो पहला ऑप्शन है विषाणु तथा प्रोटीन से, हो नहीं सकता। कोशिकाओं से तो कोशिका का पूछा ही गया है, ये भी नहीं हो सकता। ऑप्शन सी आपके सामने है कोशिका द्रव्य, केंद्रक द्रव्य तथा अन्य कोशिकांग। उसके बाद में ऑप्शन डी आपका दिया है इनमें से कोई नहीं। तो इन चारों ऑप्शंस में सबसे सुटेबल ऑप्शन जो है वो ऑप्शन नंबर सी है, यानी जो जीव द्रव्य होता है कोशिका का वो कोशिका द्रव्य, केंद्रक द्रव्य तथा अन्य कोशिकांगों से मिलकर के बना होता है। अब अगर यहीं पर ये तथा अन्य कोशिकांग करके ना लिखा होता तब भी हम ऑप्शन सी ही सही लगाते, क्योंकि बेसिकली हम लोग देखते हैं कि कोशिका द्रव्य और केंद्रक द्रव्य यानी न्यूक्लियोप्लाज्म और साइटोप्लाज्म, इन दोनों से मिलकर के हमारा प्रोटोप्लाज्म बनता है। क्वेश्चन नंबर सिक्स आपके स्क्रीन पर है, जीव द्रव्य में सर्वाधिक पाया जाने वाला पदार्थ है। जीव द्रव्य में सर्वाधिक पाया जाने वाला पदार्थ है वो पदार्थ जो प्रोटोप्लाज्म में सबसे अधिक पाया जाता है। क्या खनिज पाया जाता है, या फिर प्रोटीन पाया जाता है, या फिर वसा पाया जाता है, या फिर जल पाया जाता है? जल्दी से इसका आंसर आपको हमको कमेंट सेक्शन में बताना है। तो चलिए हम इसका सही आंसर बताते हैं कि जीव द्रव्य में सर्वाधिक मात्रा में पाया जाने वाला जो पदार्थ है वो आपका जल है, जो कि 80 से 85% या 90% तक जल ही पाया जाता है आपके जीव द्रव्य में। तो ये क्वेश्चन हो गया। अब छठवें नंबर का क्वेश्चन हम लोग देखते, छठवें सातवां हो गया। अब सातवें नंबर का क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, गोल्जी बॉडी की खोज की थी। क्वेश्चन नंबर सेवन है, गोल्जी बॉडी की खोज किसने की थी? चार ऑप्शंस आप सभी के स्क्रीन पर दिखाई दे रहे हैं, रॉबर्ट कोच ने, या फिर कैमिलो गोल्जी ने, या फिर सिम्फनी ने, या फिर सभी ने। तो ये जो ऑप्शन नंबर डी आपको दिखाई दे रहा है जिसमें सभी ने लिखा है, तो ये तो हो नहीं सकता। उसके बाद में सी ऑप्शन आपका दिया है सिम्फनी, ये भी नहीं हो सकता। ये दोनों ऑप्शन आपके नहीं हो सकते। अब बचता है आपका फिफ्टी फिफ्टी, यानी रॉबर्ट कोच ने या फिर कैमिलो गोल्जी ने। तो जो रॉबर्ट कोच थे इन्होंने गोल्जी बॉडी की खोज नहीं की थी। सन 1831 ईस्वी में, सन 1831 ईस्वी में एक वैज्ञानिक आए जिनका नाम कैमिलो गोल्जी था, इन्होंने गोल्जी काय की खोज की थी। तो ऑप्शन नंबर बी सही है, गोल्जी बॉडी की खोज कैमिलो गोल्जी ने की थी। और हाँ, यहीं पर एक बात मैं आपको और बता दूं कि ये जो गोल्जी बॉडी है इसको कई अन्य नामों से भी जानते हैं, जैसे गाल्जी काय या फिर गोल्जी अपैरेटस या फिर गोल्जी बॉडीज के नाम से भी जाने जाते हैं। उसके बाद में आठवां क्वेश्चन देखिए, राइबोसोम को किसका स्थल कहा जाता है? ये चार ऑप्शन आप सभी के सामने है। राइबोसोम को किसका स्थल कहा जाता है? पहला ऑप्शन है प्रकाश संश्लेषण का, यानी फोटोसिंथेसिस का। दूसरा है प्रोटीन संश्लेषण का, यानी प्रोटीन सिंथेसिस का। सी ऑप्शन है आपका वसा निर्माण का, यानी जो फैट होता है। उसके बाद में श्वसन का। तो डियर स्टूडेंट्स, इसका सही आंसर होगा प्रोटीन संश्लेषण का, क्योंकि राइबोसोम को जो है किचन भी कहते हैं हम लोग, किचन ऑफ the cell भी कहते हैं, इसी में प्रोटीन का संश्लेषण होता है, इसलिए option B is the correct. Protein संश्लेषण को राइबोसोम का स्थल कहा जाता है। उसके बाद में सतवां क्वेश्चन हम लोग आठवां नौवां क्वेश्चन देखते हैं। नौवां क्वेश्चन है, कोशिका के किस हिस्से में प्रोटीन संश्लेषण होता है? ठीक ये क्वेश्चन नंबर एट को घुमा करके पूछा है, आपने इसका आंसर दे ही दिया होगा कि कोशिका के किस हिस्से में प्रोटीन संश्लेषण होता है।
ए ऑप्शन है सेंट्रोसोम में यानी तारक काय में, बी ऑप्शन है न्यूक्लियस यानी केंद्रक में, सी ऑप्शन है आपका राइबोसोम में, सी ऑप्शन है आपका लाइसोसोम में यानी जो आत्महत्या की थैली जिसे बोला जाता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा राइबोसोम में प्रोटीन का संश्लेषण होता है। राइबोसोम में किसका संश्लेषण होता है? प्रोटीन का संश्लेषण जो है राइबोसोम में कहा होता है। और एक बात और कि जो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होता है, अगर उसी एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम पर ये राइबोसोम होते हैं जब, तब उसको रफ ईआर कहते हैं, यानी रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम यानी खुरदुरी अंतः प्रद्रव्यी जालिका। और जब राइबोसोम उपस्थित नहीं होते हैं तो उसको क्या कहते हैं? स्मूथ यानी एस ई आर यानी स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम यानी चिकनी अंतः प्रद्रव्यी जालिका। अगर क्वेश्चन ये पूछा जाए कि कोशिका के किस हिस्से में प्रोटीन संश्लेषण होता है और वहां पर ऑप्शन में राइबोसोम की जगह पर लिखा रहे खुरदुरी अंतः प्रद्रव्यी जालिका, तो वही ऑप्शन आपका सही होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर टेन की हम लोग बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन है कि किसे आत्महत्या की थैली कहा जाता है? किसे आत्महत्या की थैली कहा जाता है यानी सुसाइडल बैग। कोशिका का वो कौन सा कोशिकांग है, कौन सा अंगक है जिसे हम लोग सुसाइडल बैग कहते हैं, आत्महत्या की थैली कहते हैं। तो सेंट्रोसोम तारक काय हो नहीं सकता, गोल्जी बॉडी हो नहीं सकता, माइटोकॉन्ड्रिया जो है हो नहीं सकता। इसमें आपका ऑप्शन नंबर बी यानी लाइसोसोम, इसे ही लयन काय कहते हैं, इसको हिंदी में लयन काय कहते हैं। और ये जो लाइसोसोम है, इसी लाइसोसोम को हम कहते हैं सुसाइडल बैग। प्रिय विद्यार्थियों, आज के इस वीडियो में इतना ही। और हाँ, अगर आप इसी तरीके की वीडियोस चाहते हैं पॉलिटेक्निक परीक्षा के ऊपर, तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिए।